CMF by Nothing phone 1।
देखिए इस फ़ोन का बैक लुक कैसा दिखता है, उसके साथ दिखाया गया है nothing O S two point six के साथ। इसमें मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7300 का प्रोसेसर मिलने वाला और
पीछे फ्लैश जलती है लेकिन फ्लैश वाला नहीं। और साथ में इसमें एक और ऑप्शन है, ये देखिए अलग लाइटिंग है। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है और भी बहुत कुछ है।
दोस्तों मैंने एक Big Billion Day के सेल में एक फ़ोन बुक किया था, nothing by CMF phone 1। तो दोस्तों वो आज आ चुका है, तो अभी करने वाले हैं उसकी unboxing और साथ ही साथ मैं आप सभी को फोन का review भी दूंगा। नॉर्मल दिनों में वो फोन कितने का आता है और Big Billion Day की सेल में हमने वो फोन कितने का परचेज किया है, तो आप सभी को हम पूरी जानकारी देंगे।
देखिए यही है पार्सल, ये आया हुआ है और चारों तरफ से देखिए पूरा सील पैक है। तो सबसे पहले इसको काटते हैं चाकू से और उसके बाद अनबॉक्स करके दिखाते हैं इसके अंदर nothing phone 1। तो ये सबसे पहले काट लेते हैं, उसके बाद निकालते हैं इसके अंदर से हमारा फ़ोन और आप सभी को भी दिखाते हैं। ये देखिए इसके अंदर बॉक्स दिख रहा है, तो बॉक्स को निकालते हैं दिखाते हैं। ये देखिए ये है फ़ोन का बॉक्स, फ़ोन 1 के नाम से CMF nothing phone 1। तो चारों तरफ से सील पैक लग रहा है ये। देखिए वैसे तो चारों तरफ से सील पैक लग ही रहा है, फिर भी देख लेते हैं चारों तरफ से कि पूरा का पूरा सील पैक है कि नहीं। तो वैसे तो पूरी तरफ से सील पैक लग रहा है। तो ये देखिए इसका स्टिकर उतारते हैं और दिखाते हैं। ये देखिए पहला स्टिकर उतार रहे हैं हम, ये दूसरा स्टिकर भी उतारते हैं यहाँ से, ये तीसरा स्टिकर। पूरा सील पैक अच्छी तरीके से किया गया है। और ये देखिए हमारा फ़ोन, क्या ही फ़ोन की लुक है, देख सकते हैं। देखिए काफ़ी प्रीमियम लुक के साथ काफ़ी बढ़िया फ़ोन लग रहा है देखने में। देखिए इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं और क्या क्या है। ये type C to type C data cable है ये, इसी से हमें अपने फ़ोन को चार्ज करना होगा। और देखते हैं फ़ोन के साथ में क्या दिया गया है। ये देखिए ये है cmf का गाइड बुक, ये मैनुअल बुक है, इसको पता नहीं किस चीज़ के लिए है, तो इसको साइड में रखते हैं और देखते हैं इसमें और क्या क्या है। ये देखिए काफ़ी अनोखा सिम इजेक्टर लग रहा है, तो देखते हैं इसको खोल के कैसा है ये। और देख ही सकते हैं पहली बार हमने ऐसा सिम इजेक्टर देखा है सिम ट्रे को निकालने के लिए। काफ़ी अलग डिज़ाइन में दिया गया है सिम इजेक्टर को, देख ही सकते हैं। ऐसा सिम इजेक्टर मैंने पहली बार इसी फ़ोन में देखा है। और फ़ोन के बॉक्स में कुछ भी नहीं है, जैसे कि फ़ोन को चार्ज करने के लिए एडाप्टर, फ़ोन को चार्ज करने के लिए एडाप्टर आपको अलग से ख़रीदना पड़ेगा। हमें फ़ोन के साथ डाटा केबल और फ़ोन मिलता है। अब फ़ोन के ऊपर से इस पन्नी को हटाते हैं और आपको फ़ोन का लुक दिखाते हैं कि फ़ोन कैसा है। तो देख सकते हैं हमने इसे ग्रीन कलर में मंगाया है और इसकी लुक देख सकते हैं काफ़ी स्टाइलिश है। और देख ही सकते हैं चारों तरफ से दिखाता हूँ फ़ोन को, फ़ोन का लुक कैसा है टाइप सी चार्जर के साथ। ये देखिए काफ़ी प्रीमियम लुक है। तो अब करते हैं फ़ोन को चालू और आप सभी को दिखाते हैं।
फ़ोन चालू होने में वैसे तो काफ़ी टाइम लगेगा, तो मैं इसको जब तक पूरा सेटअप कर लेता हूँ और उसके बाद आपको ऑन होने के बाद आप सभी को दिखाता हूँ। फ़ोन ऑन होने के बाद ये कैसा दिखने वाला है। तो सबसे पहले कर लेते हैं पूरा सेटअप और उसके बाद आप सभी को दिखाते हैं। तो हमने कर लिया है पूरा सेटअप और
फ़ोन में पूरा सेटअप हो चुका है और फ़ोन में काफ़ी सारे ऐप को इंस्टॉल कर लिया गया है। और अभी देखते हैं इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। मैंने इसमें पबजी भी डाउनलोड किया है, तो देख सकते हैं ये है पबजी। पबजी भी इसमें काफ़ी बढ़िया चलती है, तो दिखाता हूँ मैं आप सभी को। इसमें पबजी चलती है, पबजी की ग्राफिक दिखाता हूँ।
ग्राफिक देख सकते हैं इसमें ग्राफिक क्या है, स्मूथ वर्सेस स्ट्रीम प्लस, यानी कि 90 प्लस एफ पी एस इसमें सपोर्टेबल है, लेकिन इसमें 90 एफ पी एस सपोर्टेबल नहीं है, 60 एफ पी एस तक सपोर्टेबल है, 60 एफ पी एस तक सपोर्ट कर सकता है आपका गेम। और पबजी गेम आप जानते ही हैं काफ़ी पावरफुल गेम है।
स्मूथ वर्सेस स्ट्रीम प्लस चल रही है, तो सोच सकते हैं फ़ोन कैसा है, काफ़ी अच्छा होने वाला है गेम के मुकाबले। अब बाकी दिखाता हूँ मैं आपको इसको।
इसमें काफ़ी अलग अलग फीचर्स हैं, मैं आपको सेटिंग में दिखाता हूँ। ये देखिए, सबसे पहले अबाउट में जाते हैं। देखिए इस फ़ोन का बैक लुक कैसा दिखता है, उसके साथ दिखाया गया है nothing ओ एस 2.6 के साथ। इसमें मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7300 का प्रोसेसर मिलने वाला और कैमरा देख सकते हैं।
रियर कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का है। और देख सकते हैं रैम इसमें छः जी बी प्लस आठ जी बी है। और स्टोरेज की बात करें तो एक सौ अट्ठाईस जी बी। और देख सकते हैं बैटरी है इसमें पाँच हज़ार एम एच की और स्क्रीन का साइज़ देख सकते हैं six point sixty seven AMOLED display है।
और काफ़ी प्यारा फ़ोन है, देख सकते हैं इसकी लुक तो काफ़ी प्यारी है। और आप इसको घुमा करके खोल भी सकते हैं और आप इस पैनल को, बैक पैनल को चेंज भी कर सकते हैं। ये स्क्रू है इसके, इसको खोलो और इसको चेंज कर सकते हो आप। हमें इसमें आपको देखिए फिंगरप्रिंट भी काफ़ी अच्छा है और नाम के साथ आ रहा है, देख सकते हैं Kumar Manu. और ये देखिए फिंगरप्रिंट। अब मैं इसको दिखाता हूँ इसका कैमरा। ये देखिए इसका कैमरा है, ये काफ़ी अच्छा कैमरा है, देख सकते हैं आप।
इसमें कैमरे की क्वालिटी तो वैसे ज़्यादा नहीं है, फोर के थर्टी एफ पी एस तक है, सिक्सटी तक नहीं है, बस इसमें यही खामी है। एक हज़ार अस्सी पिक्सल वर्सेस सिक्सटी एफ पी एस और फोर के थर्टी एफ पी एस देख सकते हैं। वैसे काफ़ी अच्छी क्वालिटी आ रही है। और फ्रंट कैमरा भी आप देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया है फ्रंट कैमरा भी। देख सकते हैं मैं कितना अच्छा आ रहा हूँ और नहीं आपको दिख रहा होगा। और इसमें स्लो मोशन मोड भी दिया गया है और इसके अंदर
पोर्ट्रेट मोड भी दिया गया है।
तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। और इसमें आप अपने हिसाब से ही कस्टमाइज़ कर सकते हैं, वॉलपेपर थीम वगैरह को देख सकते हैं। ये अभी इस तरीके से थीम है, अभी दिखाता हूँ। ये देखिए इसमें ऐसा आ रहा है। और अब देखो सारे ऐप आपको एंड्रॉयड फ़ोन की तरह दिखाई दे देंगे। और ये है अब nothing की तरह थोड़ा ब्लैक ब्लैक है, लेकिन काफ़ी अच्छा है कॉम्बिनेशन इसका। और भी काफ़ी कुछ है इसके अंदर। और इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स हैं। हम्म, दिखाता हूँ मैं कुछ कुछ फीचर आपको। ये देखिए ऑडियो पर जाइए और आपने ये तो देखा होगा किसी का कॉल आए तो पीछे फ्लैश जलती है, लेकिन फ्लैश वाला नहीं। और साथ में इसमें एक और ऑप्शन है, ये देखिए अलग लाइटिंग है। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है। और भी बहुत कुछ है, दिखाऊंगा तो काफ़ी लंबी वीडियो हो जाएगी। तो बाकी इसकी लुकिंग तो देख ही सकते हैं, काफ़ी प्यारी है। और पंद्रह हज़ार रुपये के बजट के अंदर आप क्या ही फ़ोन लोगे। वैसे तो इसका प्राइस था बीस हज़ार रुपये, लेकिन ये हमने Big Billion Day के सेल में लिया है, तो ये हमें मिला है मात्र चौदह हज़ार रुपये में। तो चौदह हज़ार रुपये में काफ़ी अच्छा फ़ोन है, देख ही सकते हैं। लुक भी इसकी काफ़ी प्यारी है। टाइप सी चार्जर है, टाइप सी इसमें लीड भी लगेगी और इसमें एक्स्ट्रा ऑडियो का सिस्टम नहीं है। और देख सकते हैं काफ़ी प्यारा है, काफ़ी अच्छा फ़ोन है।
दोस्तों ये फ़ोन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप सभी को इस फ़ोन से रिलेटेड आपको कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं इस वीडियो की। वीडियो आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। वीडियो अगर आप सभी को अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। दोस्तों अब हम आप सभी मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में।